नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Pk educational youtube channal पर। दोस्तों सबसे पहले तो अगर आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को ज़रूर प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रदीप कुमार और आज की इस खास वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं डायग्राम पे कि डायग्राम क्या चीज़ है और किस तरह से हम इसको कैटेगराइज करते हैं, और साथ ही साथ बात करेंगे यूटिलाइजेशन पे कि कौन सा डायग्राम जो है कहाँ पे क्या है प्रयोग में लाया जाता है। तो दोस्तों मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहे, मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपको आज का जो हमारा ये वीडियो है ज़रूर पसंद आएगा। बहुत सारे जो स्टूडेंट का है वो मेरे पास जो क्या है कमेंट था और रिक्वेस्ट थी कि सर नाइन्थ जो यूनिट है वो क्या है पहले करवाया जाए, प्रैक्टिकल जो यूनिट है। तो मैंने भी सोचा कि शायद जो है प्रैक्टिकल जो है स्टूडेंट को थोड़ा मुश्किल लगता है, कई जो स्टूडेंट होते हैं, तो हम प्रैक्टिकली शुरू करते हैं। तो आज का जो प्रैक्टिकल का जो हमारा वीडियो है वो है डायग्राम पे। तो सबसे पहले जो हम बात करेंगे कि डायग्राम है क्या चीज़। तो देखिए आरेख से जो है हमारा अभिप्राय हिंदी में जो है इसको आरेख कहा जाता है डायग्राम को। तो आरेख से हमारा अभिप्राय ऐसी रचना से है जिनकी सहायता से क्या है तीनों मापों को या तीनों बीमाओं को, बीमाओं का क्या है प्रदर्शन किया जाता है, ऐसी रचना को क्या है आरेख कहा जाता है। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ डायग्राम। फिर बात आ जाती है टाइप्स ऑफ डायग्राम की, आरेख के जो है वो कितने प्रकार हैं, कौन कौन से किस किस तरह के जो क्या है आरेख होता है। तो देखिए आरेख को जो क्या है हम मुख्यतः तो तीन कैटेगरी में रखते हैं। पहला जो है वन डायमेंशनल डायग्राम, एक बीम आरेख, two dimensional diagram and three dimensional diagram यानी कि त्रिविम आरेख। ये जो क्या है तीन जो क्या है प्रकार है आरेख के। तो देखिए सबसे पहला जो है वो है वन डायमेंशनल डायग्राम जो है एक बीम आरेख पे जो क्या है हम बात करेंगे सबसे पहले। तो ये जो है वो ऐसे आरेख होते हैं जिसमें क्या है एक माप का क्या है प्रदर्शन किया जाता है, उसे क्या है एक बीम आरेख कहा जाता है। इसके क्या है बहुत से प्रकार है, जैसे सबसे पहला जो आता है वो आता है लाइन ग्राफ। लाइन ग्राफ यानी कि रेखा आरेख, इसको हिंदी में जो कहा जाएगा वो कहा जाएगा रेखा आरेख। तो इसमें जो है वो क्या होगा, इसमें क्या है बहुत ही सिंपल है। इसमें क्या है रेखाओं की सहायता से क्या है आंकड़ों का प्रदर्शन किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे इनकम दे रखी है और इधर स्टेट दे रखी है, तो अलग-अलग स्टेट की जो है इनकम है और किससे दिखाई गई है, रेखाओं से दिखाई गई है। तो बहुत ईजी है, कोई मुश्किल नहीं है। तो सेकंड जो है जो टाइप है वन डायमेंशनल डायग्राम का वो है बार डायग्राम, सबसे मोस्ट है बार डायग्राम। इस ये जो क्या है बिल्कुल लाइन ग्राफ की लाइन ग्राफ की तरह ही होते हैं, पर इसमें क्या होता है, इसमें क्या है, लाइनों की जगह क्या है, बार्स का जो प्रयोग है वो क्या है, आंकड़ों का प्रदर्शन करने के लिए किया जाता है। इसके जो मुख्यतः है वो क्या है, चार प्रकार है। यहाँ पे जो मैं तीन लिख दिया ये गलत है। इसके जो मुख्यतः क्या है, चार प्रकार है। कौन कौन सा है? फर्स्ट जो है वो है सिंपल बार डायग्राम, सेकंड जो होगा वो होगा कंपाउंड बार डायग्राम, और फोर्थ जो होगा वो होगा थर्ड जो होगा वो होगा मल्टीपल बार डायग्राम, और फोर्थ जो होगा वो होगा dual directional diagram, dual directional diagram. सबसे पहले हम बात करते हैं सिंपल बार डायग्राम की। सिंपल बार डायग्राम कौन से डायग्राम होते हैं? सिंपल बार डायग्राम वो डायग्राम होता है जिस जो जिसका जो क्या है, जिसमें क्या है, एक तत्व का या एक गुणों का क्या है प्रदर्शन किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने इसका चित्र बना रखा है, डायग्राम बना रखा है। जैसे यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी दी गई है, ये जो खड़ी रेखा है इसको एक्स कहा जाता है और नीचे जो क्षैतिज रेखा को वाई कहा जाता है। इसमें क्या है, मैंने अलग अलग जो स्टेट है, ये जम्मू कश्मीर, यूपी, एचपी, इस तरह के, इधर जो क्या है पॉपुलेशन डेंसिटी दे रखी है सौ, दो सौ, चार सौ। तो इस तरह से क्या अलग अलग क्या एक स्टेट के क्या डेंसिटी दिखा रही है, यानी कि एक जो एक प्रकार के जो आंकड़े क्या है यहाँ पे दिखाए जा रहे हैं, तो इसको जो क्या है कहेंगे सिंपल बार डायग्राम। ठीक उसी प्रकार जो है कंपाउंड बार डायग्राम क्या होता है, कंपाउंड बार डायग्राम हिंदी में बोलते हैं इसको तुलनात्मक दंड आरेख, तुलनात्मक दंड आरेख। इसमें जो क्या है दो मूल्यों का क्या है प्रदर्शन किया जाता है, यानी कि दो प्रकार के जो आंकड़े का क्या है प्रदर्शन किया जाता है। जैसे यहाँ पे दिखाया गया है तुलना, इसीलिए जो क्या है दो प्रकार के, इसीलिए इसको क्या है तुलनात्मक, क्योंकि दो प्रकार के जो तत्व होते हैं उनका क्या है तुलनात्मक रूप से हम इसके द्वारा क्या है अध्ययन कर सकते हैं, उनको क्या है समझ सकते हैं। तो देखिए जैसे यहाँ पे है लिटरेसी रेट दे रखी है मेल और फीमेल की, तो इनका क्या हम तुलनात्मक रूप से अध्ययन कर सकते हैं कि भाई पुरुषों की अपेक्षा फीमेल की जो क्या है लिटरेसी रेट वो कितनी कम है, कितनी ज़्यादा है, इस तरह का। तो इसको क्या कहते हैं हम टू, उसको जो हम कहते हैं वो कहते हैं कंपाउंड बार डायग्राम। थर्ड जो है वो है compound bar diagram. Compound bar diagram mean मिश्रित बार डायग्राम। इसमें क्या है दो से अधिक तत्वों का क्या है एक साथ क्या है प्रदर्शन किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं चित्र नंबर ये जो है थर्ड वाला, यहाँ पे मेरी ड्राइंग थोड़ी थोड़ी गंदी है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो ये मिश्रित है, जैसे उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ बावन में क्या है फसलों का उत्पादन दिखाया गया है, अलग अलग फसलें दे रखी है, जैसे ये राइस है, ये बीट है, ये मैजी है, तो इस तरह का क्या है। फिर उसी तरह से उन्नीस सौ बावन में, यानी कि इसमें क्या है दो से अधिक आंकड़ों का क्या है प्रदर्शन किया जाता है। तो ऐसे जो आ, क्या बोलते हैं डायग्राम को है वो हम क्या कहेंगे, मल्टीपल बार डायग्राम। तो कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ईजी है। नेक्स्ट जो है फोर्थ जो है वो ड्यू डायरेक्शनल डायग्राम है। ड्यू डायरेक्शनल डायग्राम, तो ये जो डायग्राम है वो किस तरह के डायग्राम है, इनका जो ज़रूरत है वो हम हमें जो है तब पड़ती है जब क्या है पदमाला में या हम कह सकते हैं आंकड़ों में धनात्मक और ऋणात्मक दोनों प्रकार के जो मूल्य क्या है पाए जाते हैं, तब जो क्या है इन जो डायग्राम का है वो हमें क्या है उपयोग में लाना पड़ता है। जैसे कोई जो आंकड़े क्या है माइनस में और कोई क्या है प्लस में, जैसे अवेलेबिलिटी ऑफ न्यूट्रिशन है तो जो प्लस में होगी उसको क्या है ऊपर की ओर दर्शाया गया। यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे जो है ये जीरो डिग्री है, उसको क्या ऊपर में दिखाया गया प्लस वाले को और माइनस वाले को नीचे को दिखाया गया। तो इस तरह से क्या है इनको जो जो डायग्राम बनते हैं उसको कहते हैं ड्यू डायरेक्शनल डायग्राम। तो ये जो चार प्रकार है वो किसके प्रकार थे, बार डायग्राम के। नेक्स्ट जो है हमारे पास थर्ड जो टाइप्स जो आता है वो आता है पिरामिड डायग्राम का। पिरामिड पिरामिड आरेख, यह जो है ए, एक विमीय आरेख का क्या है एक और प्रकार है। इस प्रकार के आरेख की जो आकृति है वो क्या है देखने में अगर जब आप इसको देखेंगे तो पिरामिड की तरह लगती है, जिसके कारण क्या है इन्हें जो नाम दिया गया है वो दिया गया है पिरामिड डायग्राम का। इसके भी जो क्या है मुख्यतः तीन प्रकार होता है। सबसे पहला जो होता है वो होता है simple pyramid diagram, superimposed pyramid diagram और थर्ड जो है वो है कॉम्पो-, कंपाउंड पिरामिड डायग्राम। सबसे पहला जो है वो है simple pyramid diagram. Simple pyramid diagram जो होता है इसमें क्या है एक क्षेत्र से या एक तत्व से जुड़े आंकड़े को क्या है प्रदर्शन किया जाता है। जैसे यहाँ पे दे रखा है टोटल पॉपुलेशन, टोटल पॉपुलेशन, ये जो है सिंपल पिरामिड डायग्राम का क्या है एग्जाम्पल है। यहाँ पे बीच में क्या है एज ग्रुप दे रखे है जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, यानी कि जिस वर्ग में जिस जिस तरह से भी हम वर्ग बनाए वो अपनी इच्छा पे निर्भर करता है। फिर यहाँ पे जो है इधर टोटल पॉपुलेशन दे रखी है, इधर फीमेल की है और दूसरी साइड इधर क्या है मेल की है, ये फीमेल ये मेल की है। तो इस तरह से जब हम क्या है इसमें बार बनाते जाएंगे तो क्या है एक पिरामिड की तरह क्या है शेप इसकी बन जाती है, इसीलिए इसे जो क्या कहा जाता है simple pyramid diagram. <coughs> Sorry, next जो है वो है Superimposed pyramid diagram. Superimposed जो पिरामिड Diagram है उसको हिंदी में कहा जाता है अध्यारोपित पिरामिड Diagram. अध्यारोपित पिरामिड Diagram. इसमें जो है दो स्थान के आंकड़े या दो तत्वों से संबंधित जो आंकड़े क्या है एक स्थान पे क्या है एक डायग्राम में क्या है प्रदर्शित किए जाते हैं। ऐसे जो डायग्राम है वो क्या कहलाते हैं, सुपरइम्पोज्ड पिरामिड Diagram, यानी कि अध्यारोपित, यानी कि एक दूसरे पे क्या है इसका अध्यारोपण किया जाता है, उसके ऊपर ओवरलैप किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं यूपी और एचपी का क्या है, अ, मेल और फीमेल में के जो है एज ग्रुप दिखा रखे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे नीचे जो है ये वाले वो क्या है यूपी के है, और ऊपर वाले जो है ये थोड़े गाढ़े गाढ़े से दिख रहे हैं आपको, ये जो है एचपी के, यानी कि एक दूसरे के ऊपर क्या ओवरलैप किया गया है। इसके जो इम्पोर्टेंस है वो ये है कि इस पे क्या है हम जो है किन्हीं दो स्थानों का या किन्हीं दो तत्वों का क्या है तुलनात्मक रूप से अध्ययन कर सकते हैं। इसकी सबसे बड़ी विशेषता यही है। उसके बाद जो है थर्ड जो आ जाता है वो आ जाता है आ, हमारे पास compound pyramid diagram. Compound pyramid diagram, इसमें जो क्या है दो से अधिक क्षेत्र या दो से अधिक जो क्या है तत्वों का क्या है वितरण क्या है एक ही डायग्राम में दिखाते हैं। अगर इन डायग्रामों की क्या है बात करें, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे दे रखा है, यहाँ पे जो है अर्बन और रूरल पॉपुलेशन दे रखी है। ये जैसे रूरल होगी, ये यहाँ पे एक और खींचते हैं हम, तो इसमें जो क्या है इसमें क्या है भाई अर्बन होगी और इधर की जो क्या है टोटल देखे, यानी कि इसमें क्या है दो से अधिक तत्वों का क्या है एक साथ हम क्या है प्रदर्शित कर रहे हैं, तो इसको क्या कहेंगे मिश्रित पिरामिड Diagram. तो ये बात हुई पिरामिड Diagram की। अब नेक्स्ट जो फोर्थ आता है वो एक जो और होता है वो होता है water budget diagram. Water budget diagram, जल बजट आरेख। इस प्रकार के आरेख के द्वारा किसी स्थान पर वर्ष के भिन्न भिन्न महीनों में जल अधिवेश या सरप्लस अथवा अभाव की औसत दशाओं की मात्रा को क्या है प्रकट किया जाता है या प्रकट की जाती है। तो ये जो डायग्राम जो होता है वाटर बजट डायग्राम, जल बजट आरेख। फिर नेक्स्ट जो है वो है रेनफॉल डिस्पर्शन डायग्राम, वर्षा परिक्षेपण आरेख। वर्षा वितरण के विश्लेषण में जो ये जो आरेख है वो बहुत सहायक होता है। यहाँ पे जो है मैं हाथ से नहीं बनाया हूँ, मैंने क्या है फोटो ली है, क्योंकि ये जो है थोड़ा बनाने में बड़ा बड़ा है तो बड़ा टाइम लग जाना था मेरा। नेक्स्ट तो ये जो हमारे जो थे वो थे वन डायमेंशनल डायग्राम। अब नेक्स्ट जो है वो आ जाते हैं टू डायमेंशनल डायग्राम, द्विविम आरेख। द्विविम आरेख ये ऐसे आरेख होते हैं जिसपे क्या है दो माप, लंबाई और चौड़ाई दोनों की गणनाएँ करके क्षेत्रफल के द्वारा क्या है दिए गए जो मूल्य होते हैं, दिए गए जो आंकड़े होते हैं उसका क्या है प्रदर्शन किया जाता है।
इसके जो मुख्यतः जो प्रकार है वो है सबसे पहले जो है unit square diagram. Unit square diagram इकाई वर्ग आरेख। इसमें क्या है, वर्ग की सहायता से तत्वों का वितरण दिखाया जाता है, तत्वों का वितरण दिखाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आपने प्रोडक्शन ऑफ साल्ट दिखाना है हरियाणा में, तो इस पे जो क्या है यहाँ पे जो दे रखा चावल, गेहूँ और जो इस तरह से मैंने यहाँ पे बनाया है। तो ये देखिए हम इसमें क्या है स्केल के आधार पे क्या है ये जो स्क्वायर है उनको क्या है बनाते हैं। जैसे हमारा इसका जो स्क्वायर है, स्केल होगा वो होगा वन वर्ग रिप्रेजेंटेड हजार टन, हजार टन, इस तरह का सपोज that हमारा स्केल है। तो क्या हुआ कि हरियाणा में जो है जो चावल का उत्पादन वो कितना हुआ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ ये क्या है स्क्वायर है, यानी कि आठ टन क्या है चावल का उत्पादन है। ठीक उसी प्रकार गेहूं का जो उत्पादन है वो छः टन है और जौ का उत्पादन जो है तीन टन है। तो इस तरह से क्या है ये जो डायग्राम जो बनते हैं <coughs> सॉरी डायग्राम जो बनते हैं उसको क्या है यूनिट यूनिट स्क्वायर डायग्राम कहा जाता है। तो आ गया ना इतना समझ। नेक्स्ट जो है वो है square block diagram. Square block diagram में जो क्या होता है इसमें जो है अलग अलग स्क्वायर की अपेक्षा क्या है एक ही स्क्वायर क्या है मूल्य को प्रदर्शित करने के लिए, आंकड़ों को प्रदर्शित करने के लिए बनाया जाता है। जैसे यहाँ पे चावल के लिए क्या है बिल्कुल एक ही बना रख, यहाँ पे अगर आप देखोगे इसका क्या है तुलनात्मक रूप से अध्ययन करेंगे तो इसमें क्या अलग अलग दे रखे हैं, इसमें ये अलग अलग है सारे, लेकिन इसमें जो क्या है चावल के लिए एक क्या बड़ा सा वो दे रखा है, एक ही दे रखा है। ये जो है स्केल के बेस पे होगा, जितना क्या है स्केल होगा आपका और क्या है ग्राउंड एरिया होगा चावल वाला, उस हिसाब से या उत्पादन होगा, यहाँ पे प्रोडक्शन दे रखा है। फिर ये क्या है गेहूं है, वीट है, फिर जौ है, फिर सरसों है, उस हिसाब से क्या है पहले सबसे ज़्यादा चावल गेहूं वो जैसा आपका स्केल होगा उस हिसाब से। फिर नेक्स्ट जो आता, आता है इसका थर्ड जो टाइप्स है वो है रेक्टेंगुलर डायग्राम। रेक्टेंगुलर डायग्राम यानी कि आयताकार आरेख। इनमें जो है मूल्यों का प्रदर्शन जो क्या है आयात के द्वारा किया जाता है। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं आप छोटे छोटे आयात दे रखे हैं। सबसे पहले जो है चावल है, फिर गेहूं है, फिर जौ है। इस तरह से जो क्या है ये जो आरेख जो बनते हैं उनको क्या कहा जाता है रेक्टेंगुलर डायग्राम, रेक्टेंगुलर डायग्राम। तो उसके बाद जो नेक्स्ट जो टाइप जो इसका आता है टू डायमेंशनल डायग्राम का, टू डायमेंशनल डायग्राम का वो है व्हील एंड पाई डायग्राम, चक्र आरेख और वृत्त आरेख। ये जो यहाँ से जो क्या है क्वेश्चन UGC-NET दिसंबर दो हज़ार अठारह उन्नीस को क्या है पूछा गया था। इसमें जो है वृत्त की सहायता से क्या है धरातलीय वितरण और तत्वों का प्रदर्शन किया जाता है। उनमें क्या किया जाता है, स्क्वायर वर्गों की सहायता से किया जाता है या आयतों की सहायता से किया जाता है। इसमें जो क्या है वो वृत्त की सहायता से किया जाता है। इसमें जो क्या है, इसमें जो एक सूत्र का प्रयोग जो किया जाता है वो क्या जाता है, उपविभागों का मान गुणा तीन सौ साठ बट्टा संख्या का कुल योग, यानी कि उपविभागों का मान यानी कि जितने जो परसेंट जो क्या है, जैसे हमारे पास टोटल जो योग होगा, आ, कोई कपास दे क्या बोलते हैं, फसल दे रखी है, ठीक है, टोटल उनका जो क्या है योग होगा उसको यहाँ पे लिखेंगे, और जो एक फसल से संबंधित जो योग होगा उसको यहाँ पे लिखेगा और उसको क्या है तीन सौ साठ से गुणा करेंगे, फिर जो आंसर निकलेगा उसको क्या है उतनी जो यहाँ पे क्या है डिग्री निकलेगी जो उसको यहाँ पे इस तरह से हम क्या है प्रदर्शित करते हैं। तो इसको जो क्या कहा जाता है वो कहा जाता है wheel and pie diagram. Next जो है वो है रिंग डायग्राम, वलय आरेख। ये जो क्या है वो बिल्कुल जो है वृत्त आरेख की तरह होती है, पर इसमें अंतर इतना होता है कि जो इसमें जो है केवल एक वृत्त लिया जाता है और इसमें जो क्या है आंकड़ों का जो प्रदर्शन है, जो मूल्यों का जो प्रदर्शन है वो क्या है बहुत सारे जो क्या है वृत्तों के द्वारा किया जाता है, जिसके कारण क्या है बहुत सारे जो है बल्ले जैसे क्या है बाहर की ओर क्या है बनते जाते हैं, जिसके कारण इसे क्या है वलय आरेख या रिंग आरेख क्या है रिंग डायग्राम क्या है कहा जाता है। जैसे यहाँ पे फॉर एग्जांपल दे रखा है फ्लो लैंड है सबसे अंदर है, फिर फॉरेस्ट लैंड है, कल्टीवे कल्टीवेशनल लैंड है, और फिर नॉन कल्टीवेशनल लैंड है, यानी कि लैंड यूटिलाइजेशन ऑफ यूपी यहाँ पे दे रखा है इस तरह का फॉर एग्जांपल। तो इस तरह से जो डायग्राम जो होते हैं उसको क्या कहा जाता है रिंग डायग्राम। तो ये हुई हमारी बात टू डायमेंशनल डायग्राम की। अब लास्ट जो है वो है थ्री डायमेंशनल डायग्राम, त्रिविम आरेख। त्रिविम आरेख जो है वे आरेख होते हैं जिसमें क्या है तीनों विमाओं को, तीनों डायमेंशन को क्या है प्रदर्शन किया जाता है, तीनों विमाओं का क्या है प्रदर्शन किया जाता है। इस प्रकार के जो आरेख है, सबसे पहला जो है वो है स्पेरिकल डायग्राम, गोलीय आरेख। यह जो आरेख यह जो है वो वृत्त आरेख की तरह ही होता है, परंतु इनमें जो है वृत्त के स्थान पर क्या है गोलों का प्रयोग में लाया जाता है। जनसंख्या का वितरण प्रदर्शित करने के लिए इन गोलों का क्या है उपयोग किया जाता है। इनके द्वारा जो क्या है मानचित्र पे क्या है जनसंख्या, नगरीय जनसंख्या का क्या है प्रदर्शन किया जाता है। अगर आपने मानचित्र देखा होगा, पॉपुलेशन मैप देखा होगा, सपोज दैट ये मैप है तो उसमें इस तरह से क्या है डॉट जो मेथड है क्या है पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है। तो उस डॉट मेथड से क्या है पॉपुलेशन दिखाई जाती है। लेकिन जहाँ पे जो क्या है अगर हमने नंग अर्बन और रूरल पॉपुलेशन अलग अलग दिखानी है तो जो क्या है अर्बन जो एरिया होते हैं उसको क्या है गोलों से, जहाँ पे जो क्या है ज़्यादा जनसंख्या पाई जाती है वहाँ पे क्या है इस तरह के गोले बनाए जाते हैं, यूँ इस तरह के गोले बनाए जाते हैं। तो इन गोलों की सहायता से उसको क्या है दिखाया जाता है अर्बन पॉपुलेशन को। जैसे यहाँ पे क्या है बनाए बनाए जा रहे हैं, इनका जो आकार है वो क्या है स्केल के आधार पे होगा, अपनी मर्जी से नहीं होता ये। नेक्स्ट जो है वो है घन आरेख, क्यूब डायग्राम। इसमें जो क्या है जैसे यहाँ पे क्या किया जाता है, गोलीय गोलों का प्रयोग किया जाता है, इनमें क्या है उसके स्थान पे घनों का प्रयोग किया जाता है। फिर लास्ट है ब्लॉक पुंज आरेख, ब्लॉक पुंज आरेख, इसमें क्या है मापने की सहायता से समान घनों के पुंज बनाए जाते हैं और उनको क्या है आंकड़ों में प्रदर्शन किया जाता है। तो ये जो क्या है कुछ थ्री डायमेंशनल जो क्या है आरेख के क्या है टाइप्स है। तो नेक्स्ट जो है हमारे उसके अतिरिक्त और भी जो है डायग्राम है, जैसे स्टार डायग्राम है, ट्रेंगुलर डायग्राम है एंड स्केट्रल डायग्राम है। ये जो है इनका जो क्या है हम अलग से क्या है आपको समझाएंगे, अलग से इसको एक वीडियो बनाएंगे, क्योंकि जो ये जो है जैसे स्टार डायग्राम है ये बहुत बड़ा है, इसके तीन चार प्रकार है, तो इसको क्या है अलग से क्या है हमें करवाना पड़ेगा, नहीं तो हमारा जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। फिर कईयों कईयों स्टूडेंट कईयों सारे स्टूडेंट होते हैं जो क्या है उबना शुरू कर देता है, फिर जो कुछ समझ आया होता है वो भी भूल जाता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया होगा तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। साथ ही साथ हमारा नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ पे होना चाहिए, किस टॉपिक पे होना चाहिए, कमेंट ज़रूर करें। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।